सभी बच्चों को नमस्कार, एक ओंकार। मेरे प्यारे दोस्तों, ENGLISH Acumen अपने आप में एक कंप्लीट बुक है। इस बुक के अंदर आप लोगों को ग्रामर, थियरी, सारी की सारी वोकेबलरी और कॉम्प्रिहेंशन के अलग-अलग वैरायटी के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। इस बुक को बहुत पेशेंस से तैयार किया गया है। इस बुक के अंदर डिटेल्स दी गई हैं हर एक ग्रामर के टॉपिक की, हर एक ग्रामर के टॉपिक में क्या-क्या सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं और क्या पॉसिबल वेज हैं आपको कंफ्यूज करने की, वो हर तरीके आपके सामने बुक में दिए गए हैं। आप लोगों को वोकेबलरी याद करने में जो जो परेशानियां आती हैं उन सभी परेशानियों का सोल्यूशन इस ENGLISH Acumen में बेहद खूबसूरत तरीके से किया गया है। और इसी के साथ साथ कॉम्प्रिहेंशन के क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल और अनसीन पैसेजेस को सोल्व करने की टेक्निक तैयार की गई है।
हमारी इस बुक में क्यूआर कोड भी दिया जाता है और इस क्यूआर कोड में आप सभी के सभी चैप्टर्स और उनके प्रैक्टिस क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशंस भी पाएंगे। तो आज ही इस किताब से पढ़ना शुरू करें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें।
सभी बच्चों को नमस्कार, आप सभी बच्चों का स्वागत है। मेरे प्यारे प्यारे छोटे छोटे बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? इसे टॉप राइट कॉर्नर में कर दीजिए सर, वॉइस बार को। तो आ, बहुत सारे बच्चे आज मुझे YouTube पर भी लाइव देख रहे हैं और करियर will ऐप पर भी मेरे साथ मिलकर पढ़ रहे हैं और ये बड़ी खुशी की बात है दोस्तों। नमस्कार नमस्कार। तो एक बार सभी के सभी बच्चे फटाफट से आ जाएं और चलिए, नाइस नाइस नाइस। दोपहर की प्यार भरी नमस्कार आप सभी को। ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया जी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़्यादा इधर उधर की बातें हम नहीं करेंगे, ठीक है, फाइन। <laughs> एक भाई कह रहा है सुबह से शाम तक पढ़ाते हैं, hats off to you, thank you so much मेरे बच्चे, थैंक यू सो मच। देखो, मेरे लिए मोटिवेशन आप सभी हैं और आप सभी का मोटिवेशन मैं हूं, और हमारे बीच के इस दिल के तार को जोड़ने वाली जो खूबसूरत सी चीज़ है, वो खूबसूरत सी चीज़ है आप लोगों की और मेरी एक प्यारी सी मेहनत। और मैं उम्मीद करता हूं आप इस मेहनत की बहुत इज्जत करते हैं और इस इज्जत के आधार पर मेरे साथ मिलकर जो भी क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे इस Practice Batch में, वो सारी चीज़ें आप अपने एग्जाम्स तक याद रखेंगे। और भगवान ने चाहा तो वो सारे के सारे जो क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे वो आप लोगों की क्लास से ही निकल कर आएंगे, ठीक है ना। क्योंकि हम इस Practice Batch में जो भी चीज़ पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं वो लेटेस्ट पैटर्न पर हम काम कर रहे हैं, ठीक है जी। बात समझ में आ रही है बच्चों? तो आप सभी का एक बार फिर से दिल से स्वागत है। आज मेरे बच्चों प्यारी प्यारी कहानी को हम शुरू करते हैं। टुडे इज डे नंबर 3, ठीक है। तो आइए सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़िएगा। क्वेश्चन यहां से है और इसके अंदर अगर आपको कोई एरर देखने को मिलता है लेडीज एंड जेंटलमैन तो आप एरर मार्क कर सकते हैं, और अगर कोई एरर आपको देखने को नहीं मिलता है so stay away from that question, सीधा नो एरर आप मार्क कर देंगे और साथ साथ चाय भी चलती रहेगी, ठीक है। चलिए गाड़ी चलाते रहेंगे, चलते रहिए फटाफट से, चलते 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 रहिए। Nice. A person I met in the theatre लिखा है आगे, uh, was the playwright himself. देखो एक तो सारे बच्चे फटाफट से मेरे सामने जो लिखा हुआ ये शब्द मैंने अंडरलाइन किया है प्लेराइट, सारे बच्चे एक बार लिखने की कोशिश करें। प्लेराइट का मतलब होता है जो नाटक लिखने का काम करता है, ठीक है ना। ये वो इंसान होता है जो नाटक लिखने की कोशिश करता है, ठीक है ना। इसे हम नाटक लेखक भी कह सकते हैं या फिर हम इसे कहते हैं ड्रामेटिस्ट, इसे हम कहते हैं ड्रामेटिस्ट। बच्चे एक बार लिख दीजिएगा, ठीक है ना। विलियम शेक्सपियर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो विलियम शेक्सपियर एक बहुत ही महान ड्रामेटिस्ट थे, प्ले राइट थे, वो अपने नाटक लिखते थे, ठीक है ना। स्पेलिंग का ध्यान रखें बेटा, स्पेलिंग टेस्ट में भी आ जाती है ये बात। Fine. And I didn't even recognise him. चलो एक बात यहां पर और भी मुझे समझ में आती है, अगर हम किसी भी सेंटेंस के अंदर लेडीज एंड जेंटलमैन, अगर हम किसी भी सेंटेंस के अंदर, अगर मैं कहता हूं आपके सामने, मैंने आपके सामने कहा she prepared the project, she prepared the project herself. अगर मैं आपके सामने ये सवाल लिखकर पूछूं मेरे बच्चों, आप में से कुछ बच्चे जो सीडीएस एनडीए की तैयारी कर रहे हैं, मैं अगर उनसे ये सवाल पूछूं she prepared the project herself, तो आप एक बार मुझे ये बताएंगे ये जो हरसेल्फ लिखा हुआ है किस तरह का प्रोनाउन है, ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है या फिर अगर मैं आपको कहूं कि ये एक एम्फेटिक प्रोनाउन है। ये आपके एग्जामिनेशन सीडीएस एनडीए का एक कॉमन क्वेश्चन है। अगर आप में से कोई बच्चा केंद्रीय विद्यालय सीटेट वगैरह की तैयारी कर रहा है तो इसकी पहचान जरूर पूछी जाती है। थोड़ा स्पीड से मुझे आंसर बताने की कोशिश करें, जल्दी जल्दी फटाफट से फटाफट से। तो जिन बच्चों ने इसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहा है वो गलत जवाब दे रहे हैं। ये एक एम्फेटिक प्रोनाउन है जिसका काम है एम्फेसिस करना, ठीक है ना। तो अगर आप देख रहे हैं इस हिमसेल्फ को लिखा हुआ, तो ये अपने आप में एम्फेटिक प्रोनाउन है और ये गलत नहीं है, ये अपने आप में बिल्कुल सही है, ठीक है।
एम्फेटिक की स्पेलिंग भी ठीक लिखने की कोशिश करें, कुछ बच्चे एम्फेटिक की स्पेलिंग गलत लिख रहे हैं, ई एम पी एच ए, ठीक है बच्चे। तो अब अगर हम देखने की कोशिश करते हैं, and I didn't even recognise him, मैंने उसे पहचाना भी नहीं। जो इंसान थिएटर में मुझे मिला वो एक प्ले राइट था, ठीक है। अब बच्चे यहाँ इस लिखे हुए सवाल की अगर हम बात करते हैं तो इस सवाल में हम लोगों को एरर कहाँ देखना है, आप एक बात को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। मैं इस सवाल को दूसरी तरीके से लिखने की कोशिश करता हूं, ठीक है। मैंने आपके सामने लिखा एक sentence, I know I saw a lady who was crying, ठीक है। ये सवाल हम लोगों ने रिलेटिव प्रोनाउन के दौरान अपने लेक्चर्स में भी समझा है, अपनी रेगुलर क्लासेस में भी समझा है। तो बताएंगे जरा बेटा, इस लिखे हुए सवाल में आपकी तरफ से कोई क-, मतलब कोई दिक्कत है तो उसे ठीक करके बताएंगे प्लीज। हम्म, बताओ जरा। तो आप इस लिखे हुए क्वेश्चन को अगर ध्यान से देखेंगे, अगर ये सवाल सिर्फ इतना ही पढ़ने को मिलता है, आई सॉ अ लेडी, तो आर्टिकल ए या एन जब भी हम यूज करते हैं मेरे दोस्तों, आर्टिकल ए या एन का जब भी हम यूज करते हैं तो ये कन्वे करता है एक जनरल सेंस, यानी कि ऐसा कोई भी हो सकता है, बोलो हाँ। लेकिन अगर इस लेडी के साथ मेरे प्यारे दोस्तों हम लोगों ने एक रिलेटिव क्लॉज का यूज कर दिया है, किसका यूज कर दिया है, अगर हमने एक रिलेटिव क्लॉज का यूज कर दिया है तो ये रिलेटिव क्लॉज यूज होने की वजह से जनरल ना रहकर ये बन जाता है क्या चीज, स्पेसिफिक। और मेरे बच्चों स्पेसिफिक सेंस को बताने के लिए हम लोगों को जरूरत पड़ती है आर्टिकल द। क्या कहा, हमें जरूरत पड़ती है आर्टिकल द। तो बस बात इतनी सी है और बिल्कुल सरल हो गई। आपने यहाँ इस सेंटेंस में क्या कहा, I met in the theatre, तो पहले आप यहाँ पर एक रिलेटिव प्रोनाउन लगाएंगे हुम, और इस हुम की वजह से लिखी हुई ये जो पर्सन है ये बनता है स्पेसिफिक। तो पार्ट सी के अंदर दो जगह पर गलती थी भाई, ठीक है ना। तो कुछ बच्चों ने एबीसीडी करके आंसर दिया, वो मेरे साथ एक बात को सुधार लें। ABCD, ladies and gentleman, ABCD करके आंसर बताने से पहले आप एबीसीडी आंसर बताने के साथ उसकी रीजन को भी जरूर बताया करें, ठीक है दोस्तों, ठीक है, प्रॉमिस, फाइन। चलो पिंकी प्रॉमिस, आज सुबह के बैच में मुझे पता चला कि पिंकी प्रॉमिस ये वाला प्रॉमिस होता है जब छोटी छोटी दोनों उंगलियां ऐसे टकरा कर आप बोलते हैं, कैसे कैसी चीजें चल रही हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है लेडीज एंड जेंटलमैन, आपको इस लिखे हुए सेंटेंस का एक्टिव वॉइस बनाना है। पहले सेंटेंस को ध्यान से पढ़ेंगे, फटाफट से बनाने की कोशिश करेंगे, स्पीड से बनाएंगे। चलिए बच्चे फटाफट से, शाबाश, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
अब आता है हमारे सामने लिखा हुआ Nitin was declared fit to play the next match. यहाँ वाज डिक्लेयर्ड लिखा हुआ है। एक बात हमेशा याद रखना बेटा, हमारे सामने एक बहुत खूबसूरत TENSE है जिसे हम कहते हैं पास्ट इंडेफिनिट, है ना, क्योंकि हम अपने पास्ट से भरे हुए होते हैं, <laughs> ठीक है। एक्टिव वॉइस में पास्ट इंडेफिनिट में हम यूज करते हैं सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब, या फिर डिड के साथ हम यूज करते हैं क्या चीज, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। तो दोस्तों जब हम इसको पैसिव में ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश करते हैं तो पैसिव के लिए हम यूज करते हैं इसके साथ वॉज या फिर वर, और उसके साथ लगाते हैं थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। ठीक है बच्चे, ठीक है। तो अगर हम इस बातचीत को खूबसूरती से देखने की कोशिश करें तो अपन को चाहिए सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब। यहाँ सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब, इसमें आंसर बन सकता है। ये वाली बातचीत बाहर हो गई और ये वाली बातचीत बाहर हो गई, ठीक है। अब एक बात को आपको ध्यान से देखना है बाबू, बड़े प्यार से समझने की कोशिश करना है। क्या भाई, पैसिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है, नितिन है, हम्म, ठीक है। तो एक्टिव वॉइस का भी सब्जेक्ट नितिन कैसे हो सकता है, हाँ है ना, मेरी बात समझ में आ रही है। अगर मैं आपके सामने कहता हूं एक छोटी सी बात, रामा किल्ड रावणा, तो मेरे बच्चों जब आप इसका पैसिव बनाने का काम करोगे तो इस ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह रखोगे, बोलो हाँ हाँ, साथ साथ बोलते रहा करो, क्योंकि हाँ बोलने से कॉन्फिडेंस जरूर आता है। मैं कल एक बहुत अच्छी बुक पढ़ रहा था और उस बुक में एक बहुत अच्छी लाइन लिखी हुई थी कि अगर आपका कोई भी दोस्त परेशान हो, दुखी हो, बस आप उसके पास जाकर इतना सा जरूर कह दिया करें, मैं हूं ना, तू परेशान क्यों होता है। आप उसकी परेशानी में मदद करें या ना करें, लेकिन आप उसको इमोशनल स्टेबिलिटी जरूर दे देते हैं। आप उस इंसान को एक चीज पर बड़ा ताकतवर बना देते हैं, और वो क्या है, वो इंसान डरना छोड़ देगा। क्योंकि आपने जब उसको कहा ना मैं हूं ना, डर क्यों रहे हो, तो वो बस इसी बात से डर खत्म हो जाएगा। बस यही याद रखना, जब मैं आपको कहता हूं बोलो हाँ, तो आप कहीं पर भी पढ़ रहे हैं, बस एक बार हाँ कह दिया करो, इससे आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी चार्ज होती है, and that is very important ladies and gentleman. तो भाई आप समझ रहे हैं, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन भी बाहर हो गया, अपना सी फॉर चाइना ही करेक्ट आंसर बचता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है इस छोटे सी बातचीत के लिए। लिखा है कैंसल और डू अवे। बच्चा डू अवे मिलती जुलती बात कर रहा है विद किस चीज को, अ लॉ और अग्रीमेंट, ठीक है। तो किसी भी अग्रीमेंट को कैंसल करने की बातचीत चल रही है, बता दो भैया किससे करोगे। चलो भाई चलो इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो जी, सबसे पहले एक शब्द है मेरे साथ बोलने की कोशिश करेंगे। देखो क्या लिखा, प्रोरोगेशन। मेरे साथ बोलने की कोशिश करेंगे, प्रोरोगेशन।
जिन शब्दों के अंत में एशन जुड़ा होता है बाबू, वो अपने आप में सिर्फ और सिर्फ क्या कहलाता है? NOUN कहलाता है। क्या कहलाता है मेरे दोस्त? NOUN, ठीक है ना। प्रोरोगेशन शब्द बना है प्रोरोग से। किससे बना है? प्रो प्लस रोग से, ठीक है ना। और रोग हम किसे कहते हैं? लो भाई लिख देता हूं इसकी हिंदी, बदमाश। और प्रो का मतलब होता है फॉरवर्ड। क्या होता है? फॉरवर्ड, यानी कि जो अव्वल दर्जे का बदमाश होता है। क्या कहोगे जी? आप कहोगे सर हमारे सामने जो अव्वल दर्जे का बदमाश होता है। तो प्रोरोगेशन अपने आप में एक ऐसा NOUN हुआ जिसका मतलब होता है किसी भी मीटिंग को डिसकंटिन्यूएशन ऑफ अ मीटिंग और असेंबली। अब ये शब्द आपके बहुत ज्यादा काम आने वाला है। आप अक्सर न्यूज वगैरह देखते हैं तो न्यूज में आपको देखने को मिलता है कि टाउन हॉल की मीटिंग आज डिसकंटिन्यू कर दी गई। आ, आ, आप देख रहे हैं कि लेजिस्लेटिव असेंबली की मीटिंग डिसकंटिन्यू हो गई, हाँ है ना, मेरी बात समझ रहे हैं। एमसीडी की मीटिंग थी, डिसकंटिन्यू हो गई। तो ऐसी जो प्यारी प्यारी चीजें आपको न्यूज़पेपर मिलती है तो प्रोरोगेशन कहते हैं इसे, है ना। कुछ ऐसे बदमाश होते हैं जो चलती मीटिंग में आगे आ जाते हैं, माइक उखाड़ लेते हैं, चप्पलें मारने लग जाते हैं स्पीकर को। क्या काम है उनका? मीटिंग जो चल रही है उसको रोक देना। तो भैया ये वाली बातचीत जगह सही नहीं लिखी जा रही। अल्टीमेशन शब्द बना है अल्टीमेट से। किससे बना है? अल्टीमेट से। <clears throat> अल्टीमेट का मतलब क्या? अरे मैंने स्पेलिंग गड़बड़ कर दी भाई। अल्टीमेट का मतलब क्या होता है? जो अंत में आता है, यानी कि जो उसके बाद कुछ और बचता ही नहीं है, है ना। तो अल्टीमेट अपने आप में एडजेक्टिव हो गया। सारे बच्चे एक बार लिख लेंगे फटाफट से। अल्टीमेटम अपने आप में इससे बना एक NOUN है, और अगर इसका आप प्लूरल बनाओगे तो आप इसे प्लूरल बनाओगे क्या कहकर? अल्ट अल्टीमेटा। क्या कहोगे बेटा? अल्टीमेटा। मेरी बात समझ में आ गई जी? ठीक है, फाइन। बात यहां तक समझ आ रही है बच्चे? ठीक है ना। तो अल्टीमेशन का मतलब क्या होता है? जब हम किसी चीज को अंत पर लेकर जाते हैं, लेकिन इसका लॉ एग्रीमेंट से ताल्लुक नहीं। चलो बाबू ये भी बाहर हो गया। कैंसिलेशन, किसी भी चीज को कैंसिल कर देना होता है, है ना। अब आप किसी भी कानून को या किसी अग्रीमेंट को खारिज करते हो तो उसे कहते हैं एब्रोगेट। सारे बच्चे ने एक बार स्पेलिंग को लिखकर दिखाएंगे। चलो बाबू फटाफट से लिख के दिखाओ। शाबाश, लिखकर दिखाएंगे फटाफट से बेटा। हाँ जी, स्पेलिंग मेरे साथ साथ लिखने की कोशिश किया करें। जब साथ साथ लिखोगे तो स्पेलिंग्स के साथ साथ आपको वो वर्ड्स याद भी होंगे, पेपर में देखने को मिल गए तो चुटकी बजा के आप उन शब्दों को उड़ा देंगे। ठीक है भाई, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Someone's heart is in the right place. ओए होए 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 होए, फरवरी का ये महीना, फरवरी का ये महीना आ रहा है आपके सामने फोर्टीन्थ फेब। हाँ जी, फोर्टीन्थ फेब को क्या खास बात है भाई? फोर्टीन्थ फेब को क्या खास बात है भाई? थोड़ा सा बताएंगे मुझे कमेंट्स में, देखें कौन कौन शिकारी भाई हमारे बीच है। टनननन।
<laughs> तो बेटा फोर्टीन्थ फेब को पता है क्या है? फोर्टीन्थ फेब को है काउ हग डे। तो बेटा क्या है? काउ हग डे, यानी कि हम, अ, गाय माता के सम्मान को बढ़ाने के लिए हम गाय माता के गले लगने का एक दिवस बना रहे हैं, ठीक है, फाइन। और भैया अगर फिर भी किसी के दिल में आशिकी आ रही हो तो भाई याद रखें ट्यूसडे आ रहा है, बजरंग दल मिलेगा बेटे। <laughs> ठीक है, तो चलिए अब आ जाओ। अगर किसी इंसान का दिमाग, अ, सॉरी दिल सही जगह पर है, इसका मतलब आप उस इंसान को क्या कहेंगे? Someone is good even if the some if even if sometimes behave in a wrong manner. कभी-कभी कुछ लोग गलत व्यवहार करते हैं लेकिन वो होते अपनी जगह सही हैं, ठीक है भाई, हाँ है ना, फाइन। चलिए दोस्तों अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। द एडवोकेट, एडवोकेट बहुत प्यारा शब्द बना है, एड के साथ वीओसी और उसके बाद जोड़ दिया है एट। सीखें ये शब्द बना कैसे है। वीओसी का मतलब होता है स्पीक, बोलना। एट का मतलब होता है टू मेक या कॉज, ठीक है, क्या हो गया? टू मेक या फिर कॉज। और ए डी का मतलब हो गया टू या फिर टुवर्ड्स। इसका मतलब जो किसी के लिए बोलने के लिए रखा जाता है उसे हम कहते हैं एडवोकेट। अगर सिर्फ एडवोकेट का ही मीनिंग आपसे पूछा जाए तो इसे हम कहते हैं सपोर्ट करना, वर्ब की तरह इसका सिनोनिम हो गया। NOUN की तरह अगर हम कहें तो सपोर्टर बन गया, ठीक है भाई, NOUN की तरह कहें तो सपोर्टर। बेटा लिखो, लिखने से चीजें याद होंगी और वो चीजें कभी गलत नहीं होंगी। जो बच्चे YouTube पे मेरे साथ मिलकर पढ़ रहे हैं वो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सिखाने का वायदा है, ठीक है बच्चे, आ जाओ फटाफट से, ठीक है। The advocate was warned for using casuistry. क्या लिखा है? कैजुइस्ट्री। पढ़ के देखो ध्यान से, casuistry to mislead the jury. तो कैजुइस्ट्री का मतलब क्या हो गया है भाई, समझने की कोशिश करते हैं। सोफिस्ट्री का मतलब क्या कहेंगे सबसे पहले हमारे सामने, हम्म, एक एक करके समझते हुए चलेंगे बाबू। सोफिस्ट्री का मतलब क्या होता है? सोफिस्ट्री का मतलब होता है जो डिसेप्टिव है, डिसेप्टिव है, डिसेप्टिव स्टेटमेंट, यानी कि एक ऐसी स्टेटमेंट जो धोखा देने के लिए, यानी कि सच को छिपाने के लिए बोली जाती है। मेरी बात समझ रहे हैं? जो सच को छिपाने के लिए बोली जाती है, जिसके जरिए सच बाहर ना आए, उसे सोफिस्ट्री कहते हैं। इसी शब्द से बना सोफिस्टिकेशन। क्या कहलाता है बेटा? सोफिस्टिकेशन। ये शब्द बना किससे है पता है? किससे बना है बेटा? ये शब्द बना है सोफी से। किससे बना है ये शब्द? सोफी। और सोफी का मतलब होता है विजडम, बुद्धि, है ना। यानी कि जहाँ आप बुद्धि दिखाने की, बुद्धि लगाने की बात कर रहे हो या बुद्धि को भ्रष्ट करने की कोशिश करते हैं, सोफिस्ट्री हो गया, ठीक है। कैकोफोनी का मैं मीनिंग आपको पिछली क्लास में बता चुका हूं, ठीक है बेटा।
मेरी बात समझ में आ रही है ना? ध्यान से समझते चलेंगे और बोलते चलेंगे बाबू। क्या लिखा है? कैको। कैको का मतलब क्या बताया गया है आप लोगों को? बैड। फोनी का मतलब क्या हो गया? साउंड, यानी कि कोई ऐसा, कोई ऐसा काम जिससे बुरी आवाज आने की बात हो, है ना। तो कैकोफनी हो गया हमारे सामने। आगे लिखा है इंसाइनुएशन। मेरे बच्चों इसको बोलने की कोशिश करेंगे, इसे हम कहते हैं इंसाइनुएशन, ठीक है ना। फिर से बोले, इंसिनुएशन भी बोल सकते हैं, इंसाइनुएशन भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब होता क्या है? इसका मतलब होता है जब हम कोई काम कर रहे हैं तो उसका एक छिपा हुआ अर्थ सामने आता है, ठीक है ना। इंसाइनुएशन का मतलब होता है हिडन मीनिंग, हिडन मीनिंग या अप्रोच, किसी चीज को छिपाकर कोई दूसरा काम करने की कोशिश करना, ठीक है बेटा। अच्छा, मेरे दिल में एक बात आ रही है, इसका एक सिनोनिम मैं ऐसा आपको बताना चाहता हूं जो परीक्षा बार-बार पूछती है, है जी, बता दूं कहते हो तो। ओ छोटे-छोटे शिकारियों, ये एक ऐसा सिनोनिम है, सारे बच्चों को कसम है मेरी, दो-दो बार लिखकर दिखाएंगे। सारे बच्चों को कसम है मेरी, दो-दो बार लिखकर दिखाएंगे भाई, ये आपके एग्जामिनेशन में जरूर पूछा जाता है, ठीक है ना जी। लिखो भाई, सारे के सारे बच्चे लिखकर दिखाएंगे, और जो नहीं लिख रहा है वो सच में गड़बड़ कर रहा है, ठीक है जी। फटाफट से लिखने की कोशिश करेंगे प्लीज, फटाफट से लिखने की कोशिश करेंगे बेटा, फटाफट से। चलिए चलिए, शाबाश, वेरी नाइस वेरी नाइस, लिख लिया भाई इनुएंडो, ठीक है। सर्टेनिटी, ये स्पेलिंग भी पूछी जाती है। पता है बच्चों, आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो सर्टेनिटी की स्पेलिंग ऐसे लिखने की कोशिश करते हैं, ये आई नहीं आता है। लिख दो ना यार ये स्पेलिंग भी एक बार मेरे लिए, सर्टेनिटी, ठीक है जी। बेटे वोकेबलरी के लिए Vocab-Wits इनफ है, ठीक है, Vocab-Wits इनफ है, परेशान। इनुएंडो लिख दिया है, अब सर्टेनिटी की स्पेलिंग भी लिख दो। अब बेटा देखो ध्यान से, इसका मीनिंग आपको निकालना है तो लीड के साथ मिस, और जिन भी शब्दों के साथ हम मिस लगा देते हैं वो नेगेटिव हो जाता है। इसका मतलब जूरी को आप क्या कर रहे हो, पथ भ्रष्ट कर रहे हो। तो पथ भ्रष्ट करने के लिए कौन सा शब्द आप यूज करोगे भाई, पथ भ्रष्ट के लिए कौन सा शब्द यूज करोगे? लेकिन आपसे पूछा है एंटोनिम। भाई देखो ध्यान से, ये सिनोनिम हो गया, ये सिनोनिम हो गया, कैकोफोनी का लेना देना नहीं है, तो बचता एंटोनिम की कैटेगरी में कौन सा है बाबू, सर्टेनिटी, ठीक है। लिख दिया सभी बच्चों ने, वाह जी वाह, मजा ही आ गया, स्पेलिंग भी याद हो गई और इसी बहाने एक नया शब्द भी सीखने को मिल गया। चलिए बच्चों फटाफट से सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सवाल आपकी स्क्रीन पर पेश खिदमत है। 50 लीटर्स ऑफ, देखो इस लिखे हुए सवाल के अंदर अगर हम समझने की कोशिश करेंगे
गिवन सेंटेंस सब्स्टिट्यूशन इंप्रूवमेंट की बात आपको करनी है। 50 लीटर्स ऑफ मिल्क आर। अच्छा, मैं अगर आपको एक बात पूछ लूं, ठीक है ना, मैं अगर आपको एक बात पूछ लूं तो आप नाराज नहीं होंगे, है ना। मैंने आपके सामने कहा 50 लीटर मिल्क, ठीक है भाई, एक तो मैंने ये लिख दिया बाबू आपके लिए, और एक मैंने बात आपके लिए लिख दी 50 लीटर्स ऑफ मिल्क। भाई ये दोनों बातें ग्रामेटिकली सही हैं, लेकिन आपसे मुझे ये जानना है बाबू कि इन दोनों के अर्थ में क्या फर्क है। चलिए बताने की कोशिश करेंगे मुझे फटाफट से, इन दोनों के मीनिंग में क्या फर्क है। ये आपके एग्जामिनेशन में एक छोटा सा नुन्ना सा सवाल पूछा जाता है। <clears throat> जल्दी जल्दी बताओ बेटा। शाबाश शाबाश, वेरी नाइस, शाबाश। बताओ बताओ बताओ, कोशिश करते रहो, अच्छी बात लगती है, आप कोशिश करते हो अच्छा लगता है। देखो ध्यान से समझने की कोशिश करते हैं हम। यहां लिखा है 50 लीटर मिल्क, ठीक है ना जी, ये हमें बताने की कोशिश कर रहा है क्या, टोटल क्वांटिटी, ठीक है ना जी, हाँ है ना। देखो मान लो आपके किसी अजीज की शादी है, मान लो आपके किसी अजीज की शादी है, ठीक है ना। अब आपको जिम्मेदारी दी गई, एक काम करना भाई, सुबह 50 लीटर दूध लेकर आ जाना, कॉफी भी बनेगी और दूध भी पियेंगे बहुत सारे लोग, और भाई कुछ चीजें भी बनेगी। तो आपसे कितना सर, कितना दूध कहा गया, 50 लीटर मिल्क। मेरी बात समझ रहे हैं, यानी कि टोटल कितनी क्वांटिटी बताई गई, 50, ये टोटल क्वांटिटी हो गई, ठीक है। फिर एक दूसरी बात आती है भाई, एक दूसरी बात आती है भाई, कौन सी बात आती है दूसरी? दूसरी बात आती है ये कि देखो गुरुजी, अगर मान लो ऐसी सिचुएशन हो कि हमको कुल मिलाकर लेकर आना था 100 लीटर मिल्क, ठीक है ना जी, और उस 100 लीटर मिल्क में से हम लोगों ने 50 लीटर मिल्क जो है ना वो क्या किया, 50 लीटर मिल्क पनीर बनाने के लिए यूज कर लिया। तो यहां इस ऑफ लगाने का मतलब यूज हो गया टोटल क्वांटिटी का हिस्सा। तो इसको हम क्या कहेंगे बाबू, इसे हम कहेंगे पार्टिटिव यूज। क्या कहेंगे, पार्टिटिव यूज ऑफ, ठीक है ना जी। ऑफ किसका, पार्टिटिव, यानी कि किसी चीज का हिस्सा निकालना है, किसी चीज का पार्ट बताना, याद रह जाएगा भाई, ठीक है ना। तो यहां कुछ बच्चों ने सोच लिया था कि सर 50 लीटर्स ऑफ मिल्क कहना गलत है क्या? नहीं, बिल्कुल ठीक है भाई। अब एक बात को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। देखो ऑर्फनेज हम किसे कहते हैं, हिंदी में हम कहते हैं अनाथालय, ठीक है ना, यानी कि वो हाउस जहां पर पेरेंट्स के बगैर रहने वाले बच्चों को रखा जाता है, ठीक है। अब 50 लीटर्स ऑफ मिल्क, टोटल मिल्क का ये जो हिस्सा है इसको डोनेट किया जाता है कहां पर, कमेटी के द्वारा, ठीक है। तो बेटा अब यहां से एक सवाल और तैयार हो जाता है, फटाफट से सारे बच्चे मेरे साथ घूमने चलो, NOUN में पढ़ाया जाता है ये चीज, और सारे के सारे बच्चे मेरे साथ मिलकर लिखो अवध से पहले। सारे बच्चे एक बार मेरे साथ फटाफट से लिखो, मैंने क्या लिखा है,
अवध से पहले लिखो, लिखो फटाफट से <laughs> जल्दी जल्दी बताओ। तो अवध से पहले की अगर हम बात कर रहे हैं तो अवध से पहले का मतलब क्या हो गया भाई? अमाउंट हो गया, हम्म, वेट हो गया, डी का मतलब डिस्टेंस हो गया, एच का मतलब हाइट हो गया, एस का मतलब स्पीड हो गया, और पी का मतलब हो गया बाबू क्या कहोगे, पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि समय का अंतराल। ठीक है, जब ये इकट्ठे मिलाकर काम करते हैं, क्या चीज कहा मैंने, यूनाइटेड सेंस, तो इनके लिए हम सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लेकर चलते हैं, और जब आप इनको अलग-अलग हिस्सों में बांटते हो तो लेकर चलते हैं क्या चीज, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब। अब कहानी क्या है, कहानी यह है डोनेट किया गया है 50 लीटर मिल्क में से 50 लीटर। ठीक है, तो भाई अब अगर डोनेट किया गया है तो डोनेशन तो इकट्ठी कर दी गई है, हाँ है ना, तो भाई प्लूरल होने की बात नहीं, इस प्लूरल को भी हम सब्स्टिट्यूट करेंगे, एक ही आंसर बच गया, बोलो हाँ। ठीक है बेटा, फाइन। <clears throat> चलें आगे थोड़ा सा। एक भाई जी पूछ रहे हैं जी नोट्स कैसे बनाएँ। बेटा इनके नोट्स आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। कैसे, आप क्वेश्चन लिखो उसके साथ ये पॉइंट्स लिखने चले जाओ तो ये लिख सकते हैं, नहीं लिखना तो बस क्वेश्चंस को सोल्व करने की टेक्निक सीख लो भाई। अगला सवाल आता है the study of secret writing and coded language of words. अच्छा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सवाल है। चलो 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 थोड़ी सी मेहनत करके दिखाओ भाई। वेरी गुड। सबसे पहले हमारे सामने एक शब्द लिखा है साइटोलॉजी। देखो बच्चों, लॉजी का मतलब याद रख लीजिएगा, जिसे हम कहते हैं स्टडी। लॉजी का मतलब क्या हो गया भाई, स्टडी। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। और साइटो के साथ स्टडी जब जोड़ दिया है तो इसका मतलब बन जाता है क्या, स्टडी ऑफ सेल्स, ठीक है ना। बायोलॉजी का एक हिस्सा है जिसमें हम सेल्स के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं, ठीक है ना। क्रिप्टो जहाँ पर भी जुड़ गया, ये क्रिप्ट शब्द से बना है। किससे बना है, क्रिप्ट शब्द से बना है। और क्रिप्ट का मतलब होता है कोड। क्रिप्ट का मतलब क्या होता है, कोड। जैसे अब मैं इसको समझाता हूं, ठीक है ना। आप लोग रीजनिंग में पढ़ते हो कोडिंग, हाँ है ना, क्या कि भाई देखो बड़े ध्यान से समझने की कोशिश करना। प्लस के लिए हमने एक चिन्ह बनाया, माइनस के लिए हमने एक दूसरा चिन्ह बनाया, मल्टीप्लाई के लिए हमने एक चिन्ह बनाया इस तरीके का। मेरी बात समझना ध्यान से मैं क्या लिख रहा हूं। और बच्चों डिवाइड के लिए हम लोगों ने एक चिन्ह बनाया इस तरीके का, ठीक है। अब आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा मैं, चलो इसका जवाब देने की कोशिश करना, ठीक है ना। ठीक है भाई, जवाब बताओ क्या होगा। तो आप कहोगे सर वैसे तो ये कोई हल कर नहीं पाएगा, वैसे तो कोई इसको हल कर नहीं पाएगा, लेकिन इसको हल करने के लिए इसकी कोडिंग समझनी होगी, है ना भाई। देखें कोई आंसर बना देगा हमारे छोटे से गणित का।
है भाई? देखें कोई आंसर बना देगा इसका। बेटा पीडीएफ आपके नोट्स वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगी, आप नोट्स वाले सेक्शन में जाना, उसमें आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। कोई आंसर बताने वाला है? एक ने बताया माइनस पांच बटे दो, एक ने बता दिया बाईस, ठीक है फाइन। एक ने कहा रोंग क्वेश्चन, जोरदार तालियां इसके लिए, जोरदार तालियां, बहुत बढ़िया। नालायक मुक्का खाएगा, ठीक है भाई। अब देखो जी, लॉजी का मतलब मैं बता ही चुका हूं, स्टडी, जहां ग्राफ लिख गया है वहां मीनिंग क्या हो गया, राइट, ठीक है। और कैली का मतलब होता है गुड, ठीक है, और ग्राफ का मतलब क्या होगा, लिखना, यानी कि अच्छा लिखने की कला। लेकिन यहां हमें क्या बताया गया बाबू, आप कहोगे सर स्टडी, क्या बताया गया है, स्टडी। तो जी सेल्स की स्टडी नहीं है, अगर हमें सीक्रेट कोडिंग की लैंग्वेज की स्टडी कही गई है तो यही करेक्ट आंसर हो गया है, खत्म, टाटा बाय बाय, है ना। अरे रे रे रुको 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 रुको, एक और चीज में गड़बड़ हो रही है। क्या गड़बड़ हो रही है सर? यहां पर क्या है, स्टडी ऑफ सीक्रेट राइटिंग, लिखने की बात बात कही गई है, तो लिखने की बात कही गई है तो बी बॉम्बे से हम इसको फाइनल करते हैं, ठीक है जी। चलें आगे, चलो जो भी आप आंसर बना रहे हो मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता भाई। इसका मतलब डिवाइड हो गया, इसका मतलब मल्टीप्लाई हो गया, और उल्टे का मतलब हो गया माइनस, है ना। तो भाई ये हो गया आपके सामने दो बटे चार गुना, और ये मल्टीप्लाई, तो कर लेना भैया सोल, काहे मैथ पढ़ा रहे हो गुरुजी, आओ अपनी अंग्रेजी की दुकान पे। One has to blank the risks associated with global warming. ओए होए होए, ग्लोबल वार्मिंग के साथ जो हमारे रिस्क्स हैं उनको दिमाग में ब्रेक करना चाहिए ना जी ना, ब्रेक तो करेंगे नहीं, है ना। कुक का मतलब होता मन घड़ंत चीजें बनाना, है ना। कुक का मतलब होता भाई मन घड़ंत अपने दिल में कोई चीज बना लेना, है ना, ठीक है। टेक इन माइंड, अरे हो ही नहीं सकता, बियर इन माइंड, ठीक है ना। तो इसका मतलब होता है कंसीडर, इसका मतलब क्या बताएंगे आप, टू कंसीडर, ठीक है ना, ध्यान रखना, विचार करना, सोचना, ठीक है बच्चे। <clears throat> अगला सवाल आता है कमल्स रिपीटेटिव, और गलत स्पेलिंग ढूंढनी है, इनमें से कौन सी स्पेलिंग गलत है। Kamal's repetitive mistakes and slip of tongue, slip of tongue को हम कहते हैं लैप्सस लिंगुआ। सारे बच्चे इसको कह देंगे फटाफट से, सारे बच्चे किसके लिए फॉरेन ईडियम है आपके लिए, लिख के दिखा दो फटाफट से। शाबाश, वेरी गुड, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट से। आओ भाई, आता है आगे ऑफन क्रिएट एम्बैरेसिंग। सारे बच्चे एम्बैरेसिंग की स्पेलिंग लिखकर दिखाएंगे, ये आपसे स्पेलिंग टेस्ट में पूछी जाने वाली बात है। चलो चलो फटाफट से बताओ।
चलिए चलिए, very good very good, speed से स्पीड से, वेरी नाइस, शाबाश। एम्बेरसिंग का मतलब होता है जिसको देखकर शर्म आ जाए। Kamal's repetitive mistakes and slip of tongue often creates embarrassing moments for him. उसके लिए बड़ी शर्म वाली हालत होती है क्योंकि कभी-कभी वो टंग स्लिप हो जाती है, बोलना चाहता कुछ, बोला कुछ और जा रहा है, ठीक है ना। देखो स्लिप ऑफ टंग का एक एग्जाम्पल दिया जा सकता है। आपने किसी को कहा बच्चों से गलती हो जाती है, वाक्य सही है। अब स्लिप ऑफ टंग में क्या हो जाता है? स्लिप ऑफ टंग में हो जाता है गलतियों से बच्चे हो जाते हैं। <laughs> बात समझ रहे हो? यानी कि आप कह क्या रहे थे, कह क्या दिया, इसकी वजह से एक एम्बेरसिंग सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। स्पेलिंग ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, और हम इसकी स्पेलिंग को ठीक कैसे करेंगे ये आपके सामने हो गया। देखो बच्चों, अब इसको समझने की कोशिश करें। ये है हमारी वर्ब। रिपीट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को दोहराना, ठीक है ना। रिपीट का मतलब होता है किसी चीज को दोहराना। रिपीट से रिपीटेटिव बना दिया है एडजेक्टिव, और अगर रिपीटेटिव से NOUN बनाया जाए रिपीटिशन, तो बच्चा NOUN की स्पेलिंग लिखकर दिखा दो। इससे रिपीटिशन हम लिखेंगे, जरा इसकी स्पेलिंग लिखकर दिखाओ, थोड़ा स्पीड से लिखो भाई। लो भाई, रिपीट की स्पेलिंग भी गलत लिख रहे हैं। ये हैं जो गलतियों से बच्चे होते हैं। <laughs> चलिए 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 फटाफट से। रिपीटिशन स्पेलिंग टेस्ट में पूछा जाता है भाई, ये है रिपीटिशन की स्पेलिंग, इसके अंदर ए हटा दिया जाना है, यहां से भी ए हटा दिया जाना है, ठीक है बाबू। चलिए अगले सवाल पर वार करते हैं दोस्तों। वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश, वेरी नाइस वेरी नाइस। अगला सवाल है, थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा, ये लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग उलझाने के लिए सवाल दिया गया है आप लोगों को, संभल के चलिएगा दोस्तों। चलिए चलिए फटाफट से देख लेते हैं। देखो भाई, सवाल को समझने की कोशिश करते हैं। ग्राउंडेड का मतलब होता है किसी को जमीन पर लेकर आना, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कोई इंसान है, पुलिस वाले ने उसको पकड़ लिया, उसने अकड़ के दिखाया, पुलिस वाले ने मारा एक चांटा और उसको जमीन पे लिटा दिया, ग्राउंडेड हो गया भाई, ठीक है ना। अब आता है एक शब्द रीबफ्ड, क्या लिखा है पढ़कर देखो साथ साथ जरा फटाफट से। रीबफ्ड इसे हम कहते हैं, ठीक है ना। रीबफ का मतलब होता है टू रिजेक्ट आउटराइटली। सारे बच्चे मीनिंग लिखेंगे मेरे साथ, टू रिजेक्ट आउटराइटली। आउटराइटली का मतलब क्या होता है? बिल्कुल साफ सीधे। कई बार क्या होता है, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि आपने किसी को जाकर कहा हम तुमको बहुत पसंद करते हैं, हे हम तुमसे प्यार करने लग गए हैं, सामने वाले ने कह दिया एक्सक्यूज मी भाई, बात ऐसी है, मेरी बात सुन, इस रूट की सभी लाइनें व्यस्त हैं, कृपया कोई और नंबर डायल करें, है ना। तो ये क्या होगा, बिल्कुल सीधे मुंह पे ब्लंट मना कर देना। इसी चीज को हम क्या कहते हैं, शी रिबफ्ड। क्या कहोगे, शी रिबफ्ड हिज प्रपोजल, ठीक है ना। उसने प्रस्ताव दिया, सामने वाले ने एक सेकंड में कह दिया देख भाई सीधी बात है, ध्यान से समझ ले, मेरा पापा पहलवान है, बात कम करेगा और तोड़ेगा ज्यादा, अब तू बता तेरे क्या जी में। This is what you call. Surpass का मतलब क्या होता है? सरपास का मतलब होता है लेवल से ऊपर चले जाना। सरपास का मतलब क्या होता है? लेवल से और ज्यादा अच्छा हो जाना। इसके लिए एक फ्रेजल वर्ब याद करवा देता हूं, स्टैंड आउट, ठीक है ना। मीनिंग लिख लेंगे टू एक्सेल, यानी कि किसी भी काम में जब आप बेहद ज्यादा अच्छा करते हैं, बेहद ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। साथ-साथ लिखने की कोशिश करेंगे बेटा। और विटनेस का मतलब होता है किसी चीज का गवाह बनना, किसी चीज को साक्षात देख लेना, ठीक है। More than 200 eminent Indian Americans attended the reception at the East Room, a venue which has blanked some of the landmark events related to India-US relationship. तो बेटा स्टैंड आउट का कोई मीनिंग नहीं, रिजेक्ट की बात नहीं, ग्राउंडेड नहीं, लोगों ने देखा है, ठीक है ना। एक स्थान, वेन्यू, डेस्टिनेशन को कहते हैं, स्थान को कहते हैं, है ना। चलो मैं आपसे सवाल पूछ लेता हूं, कियारा एडवानी और सिद्धार्थ मल्होत्रा की शादी कहां हुई थी? वेन्यू कौन से स्टेट में था? हाँ। वेन्यू कौन से स्टेट में था? देखें कौन सबसे पहले आंसर देता है। टेंटन एंड करियर विल के स्टूडेंट्स भी एक्टिव हैं और YouTube के स्टूडेंट्स भी एक्टिव हैं। रुचिता चक्रवर्ती ने सबसे पहले बताया राजस्थान, वेरी गुड, बहुत बढ़िया जी, शिकारी पड़े हो तुम, यही आएगा तुम्हारे पेपर में, नालायक हो। Never teach your children to flout the rules and regulations of their educational institution, ठीक है ना। अब बच्चे आता है फ्लाउट का मतलब आपसे पूछा गया है, इसका सिनोनिम क्या होगा? फ्लाउट का सिनोनिम क्या होगा? देखो बच्चों, फ्लाउट का अगर हम साधारण अर्थ समझने की कोशिश करें तो फ्लाउट का मीनिंग होता है टू डिसरिगार्ड। फ्लाउट का मतलब क्या होता है? टू डिसरिगार्ड, अपमानित करना, नीचा दिखाना या फिर मखौल उड़ाना या किसी भी बात को न मानना, ठीक है ना। आप इसको फिलहाल के लिए डिसओबे भी कह सकते हैं, फिलहाल के लिए आप इसको डिसओबे भी कह सकते हैं। अब सिनोनिम की आपको बात करनी है तो डाइवल्ज का मतलब भाई ध्यान से मेरे साथ साथ लिखने की कोशिश करना, डिस्क्लोज, ठीक है ना। रेवेर का मतलब होता है बाबू टू रिस्पेक्ट, सारे मीनिंग लिख देंगे, एक सेकंड नहीं लगनी भाई। मॉनिटर का मतलब होता है टू वॉच या कंट्रोल, किसी को देखना या किसी को कंट्रोल करना, है ना, ठीक है। मॉक का मतलब क्या होता है? To make fun of, to make fun of, ठीक है ना। या इसी को अगर हम कहते हैं तो इसका अर्थ होता है टू कॉपी। <clears throat> ठीक है, तो बताओ कौन सा ज्यादा शब्द नजदीक है? बेटा टॉपिक वाइज प्रैक्टिस अभी नहीं करेंगे हम, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करेंगे कुछ समय के बाद, तब तक के लिए देखते रहिए यो यो Gopal Verma. ठीक है भाई प्रकाश, आपसे ज्यादा चिंता है मुझे, कौन सी चीज कब करानी है कहां करानी है, तो चिंता नहीं ना बाबू, त्याग दो चिंता को और हमारे साथ पढ़ाई पे ध्यान दो भाई। तो क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यही इसका सिनोनिम नजदीक लग रहा है। अगला सवाल आपके सामने आ रहा है, इसके अंदर स्पेलिंग की मिस्टेक ढूंढनी है, ठीक है ना जी, आ, जिसके अंदर कोई spelling, select the sentences that contains no spelling error. ठीक है, देखिए कौन सी स्पेलिंग गड़बड़ करने वाला सेंटेंस है। <clears throat> देखेंगे फटाफट से, लगाएंगे दिमाग। देखो जी, सहारन अफ्रीका सब जगह एज इट इज लिखा है, खत्म। रिवर्स में आओ, जल्दी मिल जाएगा आपको आंसर, ठीक है ना। यहां लिखा है लिव्स थ्रू सब, लिव्स थ्रू सब, लिव्स थ्रू आउट सब, तो ये तो अपनी जगह सही चल रहा है। रिवर हॉर्स भी सब जगह एज इट इज ही है, नोन एटसेट्रा सब कुछ एज इट इज है। तो गड़बड़ हिप्पोपोटेमस में है। गड़बड़ किसमें है? हिप्पोपोटेमस में है। देखो जी, हिप प प प प पौ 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 नहीं होना, चलो पौ को हटा दो, ठीक है ना। यहां डबल पी आता है, ठीक है, इसको भी हटा दिया, ठीक है ना। आगे क्या लिखा है भाई हमारे साथ, पहले मैं इस शब्द को बता दूं ये कैसे बना हुआ है, है? देखो सबसे पहले इसमें हिप और उसके बाद आप कहेंगे पॉप, ठीक है ना जी। हिप आप जानते ही किसे कहते हैं, ठीक है ना, I, I don't want to say it in Hindi, ठीक है ना। पॉप का मतलब होता है जो उभर कर बाहर आए हुए हैं, उसे हम पॉप कहते हैं, ठीक है ना। पॉपकॉर्न भी बना हुआ है, पॉप बाहर आ जाए, ठीक है ना। अब जिसके हिप बाहर आए हैं तो भाई हिप पॉप, ये दोनों अपनी जगह समझ में आ गया, ठीक है। और उसके बाद आता है क्या चीज, ओ। ओ का मतलब हो गया ऑफ, और इसके बाद हम लोगों को लिखना है टेमस। क्या लिखना है? टेमस, ठीक है ना। जो पल कर, टेम शब्द से बना है टेमस, टेम का मतलब पालना, यानी कि पल कर जिसके हिप्स इतने बाहर आ गए हैं कि वो इसी से जाना जाता है, तो करेक्ट स्पेलिंग यही है, बाहर कर दो, ठीक है जी, सेट है भाई। तो हिप्पोपोटेमस इसे बोला जाता है। अच्छा, हिप्पोपोटेमस को हिंदी में क्या कहते हैं? <laughs> कोई नहीं बता रहा है। चलो, बचपन में हमसे टीचर बड़े पूछते थे भाई। <clears throat> चलो बेटा, शाबाश, सवाल बहुत प्यारा है बच्चों। आप, ये आपके सामने पैराजम्बल का एक क्वेश्चन है, दिमाग लगाने की कोशिश करेंगे। चलिए फटाफट से। It is essential for the marketer to study the behavior of the consumers in order to make better strategic marketing decisions. ठीक है, सारे बच्चे बस डिसीजंस की स्पेलिंग भी लिख दीजिएगा, आपकी परीक्षा में डिसीजंस की स्पेलिंग आती है। ठीक है दोस्तों, आती है ये स्पेलिंग, तो लिखना हमें सीखना भी चाहिए।
The study of consumer behavior is equally important for the non-profit organizations such as governmental agencies, hospitals, NGO, charitable organizations. इसने कहा है कि कंज्यूमर का बिहेवियर पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है हर तरह की ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ठीक है जी, फाइन। अब इसी बात को एक्सप्लेन कर रहा है पार्ट ए, इसी बात को एक्सप्लेन कर रहा है पार्ट ए। फिलहाल के लिए तो यही समझ आया। आगे दस, दस का मतलब होता है इसीलिए, हिंदी में देख लो, इसीलिए मम्मी ने मेरी तुम्हें चाय पे बुलाया है। इसीलिए वाली जो भी बात है वो हमेशा परिणाम बताने की कोशिश करता है, यानी कि इससे पहले कुछ और हमें चाहिए, तो ये वाली बात हमारी बेकार हो गई, सी शुरू में नहीं आएगा। Thus, by studying the consumer behavior before and during purchase helps in production, scheduling, designing, pricing, positioning, segmentation, advertising and other promotional activities. तो इसी का परिणाम ये निकल जाता है, ठीक है जी। अच्छा भाई, आगे लिखा, if the marketer has complete knowledge about the consumer's likings or disliking, then he can predict the response of the potential customers towards the offering, his offerings. ठीक है, अगर मार्केटर को इस चीज की जानकारी है, अब एक बात को ध्यान से समझने की कोशिश करो भाई, क्या चीज, <clears throat> एक बात हमें समझ में ये आ रही है बच्चों कि हम इस लिखे हुए ऑप्शन में मार्केटर की बात कर रहे थे और इसी बातचीत को यहां डिस्क्राइब किया गया है, है ना। यानी कि ए के बाद डी नजदीक हमें चाहिए, ए के बाद डी नजदीक यहां नहीं है, वो पहले ही हट चुका है। अब आप मुझे बताएं बी और सी इनमें से कोई एक आंसर होना चाहिए, बताओ जरा, बताओ बताओ बताओ, बी या डी, सॉरी बी या सी में से कोई एक आंसर होगा। मैंने आपके सामने दो सेंटेंसेस लिखे हैं, ठीक है ना जी। एक लिखा मैन हैज राइट्स, दूसरा सेंटेंस लिखा women has equally been given rights. इन दोनों बातों में कौन सी बात पहले लिखेंगे आप, मैन वाली या वुमेन वाली? सोचकर बताना मेरे बच्चों, कौन सी बात पहले कहेंगे, मैन वाली बात कहेंगे या वुमेन वाली बात कहेंगे? बताओ बताओ।
तो आप कहोगे सर मैन वाली बात पहले कहेंगे, हाँ है ना, क्यों? क्योंकि मैन हैज राइट्स और इक्वली का मतलब जो यहां कहा गया है उसी को इस इक्वली ने कह दिया है, हाँ है ना। तो इसका मतलब यहां जो इक्वली इंपॉर्टेंट कहा है तो इसका मतलब क्या है, इससे पहले कुछ और बात आनी चाहिए, बी को हम शुरुआत में नहीं ला सकते। ये भी बाहर हो गया, करेक्ट आंसर एक ही बचता है भाई, हाँ है ना। चलो भाई अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। मेवरिक बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है भाई, एंटोनिम आपको बताना है। मेवरिक का मतलब होता है क्या चीज? अनऑर्थोडॉक्स। ये हो गया भाई इसका सिनोनिम, अनऑर्थोडॉक्स, ये हो गया भाई इसका सिनोनिम। कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है ना, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है भाई। मेवरिक का मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो ट्रेडिशंस के अकॉर्डिंग नहीं चलता, जो अपने आप में हटके है, अलग है, ठीक है ना, जो अपने आप में हटके है, अलग है, उसके बोलने का तरीका अलग है, उसके पढ़ाने का तरीका अलग है, उसके मुस्कुराने का तरीका अलग है। कोई तो होगा आपकी लाइफ में ऐसा अनऑर्थोडॉक्स, ठीक है। इसी को हम अगर कहना चाहें तो अनकन्वेंशनल भी कह सकते हैं, अनकन्वेंशनल, ठीक है ना। आप इसी को अनयूजुअल भी कह सकते हैं। थोड़े से मेरे साथ साथ इसके सिनोनिम लिख दो भाई, एंटोनिम ढूंढना है वो ढूंढ देंगे, ठीक है। <coughs> ठीक है भाई, फाइन, ठीक है भाई। चलो बच्चे, तो फिर आप चैलेंजिंग इसे नहीं कहेंगे, एक्टिव नहीं कहेंगे, एंटोनिम ढूंढना है तो एंटोनिम एक ही हो गया हमारे सामने, ठीक है भाई। हम्म, चलिए बेटा अगले सवाल पर आ जाओ भाई फटाफट से, ठीक है जी, वेरी गुड। चलिए चलिए फटाफट से मेहनत कीजिएगा, टिकटॉक होनी चाहिए फटाफट से। क्वेश्चन खूबसूरत है, लेटेस्ट पैटर्न पर ये सवाल आपके एग्जामिनेशन में जरूर देखने को मिलते हैं। चलिए चलिए चलिए, सबसे पहले आता है हमारे सामने इंट्यूशन। इंट्यूशन का मतलब क्या होता है? हाँ जी भाई, इंट्यूशन का मतलब क्या होता है? हाँ जी, इंट्यूशन का मतलब होता है प्रीनोशन, अ सस्पेक्टिव फीलिंग, यानी कि एक ऐसी फीलिंग जो किसी चीज पर पहले से ही शक करना सिखा देती है। जैसे कभी-कभी आपको इंट्यूशन आता है कि यार राहुल का फोन दो तीन दिन से नहीं आया, कुछ तो उसके साथ गड़बड़ है। इंट्यूशन है, अंतर्मन का विचार है जिस पर आप शक कर रहे हैं, ठीक है जी, हाँ है ना। फैंसीड एक वर्ब की थर्ड फॉर्म है और ये किसका है? फैंसी का। फैंसी का मतलब टू इमेजिन भी होता है, ठीक है, और अगर NOUN की तरह हम इसे समझें तो इसका अर्थ निकलकर आता है इमेजिनेशन।
ठीक है जी। आप एडजेक्टिव की तरह भी इसे यूज कर सकते हैं, जिसे आप इमेजिनेटिव कह सकते हैं। ये हो गया आप लोगों का एडजेक्टिव, ठीक है ना। एक ही शब्द को तीनों तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। फैंसी ड्रेस कंपटीशन एडजेक्टिव की तरह यूज किया। फैंसी साड़ीज, कल को आप भाभी जी को साड़ी दिलाने जाओगे, हाँ या ना, ठीक है। <laughs> कल को आप भाभी जी को साड़ी दिलाने जाओगे, फैंसी साड़ी एडजेक्टिव की तरह यूज कराया आपने, हाँ या ना। कंट्रोल योर फैंसी, है ना। बात समझ में आ रही है? जब आप किसी इंसान को कहते हो कंट्रोल योर फैंसी, इसका मतलब अपनी इमेजिनेशन को कंट्रोल करना। मेरी बात समझ रहे हैं? ठीक है। और फैंसी का मतलब किसी चीज के बारे में सोचने की कोशिश करना। जैसे आपने कहा I fancy good things about you, मैं आपके बारे में अच्छी चीजें सोचता हूं, हाँ है ना। मेरी बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है, एक मिनट रुक जाओ बेटा, एक मिनट रुक जाओ। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, फाइन, आ जाओ, आगे चलने की कोशिश करते हैं। ये हो गया क्यूरियोसिटी। क्यूरियोसिटी अपने आप में एक NOUN है और इसका मतलब सारे बच्चे एक बार लिख देंगे फटाफट से, ईगरनेस टू नो समथिंग, किसी चीज को जानने की जो इच्छा होती है, जिज्ञासुपन होता है, उसे हम कहते हैं क्यूरियोसिटी। इमेजिनेशन और ये मिलते जुलते हैं, ये थर्ड फॉर्म है और ये अपने आप में NOUN है। चलो बच्चों, अब आंसर बनाना आसान हो जाएगा हमारे लिए। क्वेश्चन 15 की तरफ चलते हैं। Uh, J.K. Rowling is a fam is famous for introducing the character of Harry Potter. आप सभी लोग जानते हैं हैरी पॉटर की मूवीज की सीरीज आई हैं, J.K. Rowling उसकी राइटर है। Uh, to the world, this boy first sparked to life. ये पहली बार एक कैरेक्टर था हैरी पॉटर, ये लड़का पहली बार लोगों के सामने आया। Blank in the blank of authoress, authoress J.K. Rowling एक लड़की का नाम है, एक औरत का नाम है जिसने इसको लिखा है। आर्टिकल ए एन या द हम किसके साथ यूज करते हैं? NOUN के साथ यूज करते हैं। इसी वजह से हमारा ऑप्शन सी बाहर चला गया, हाँ या ना। ऑफ द ऑथरेस, अब ऑथरेस की इंट्यूशन की वजह से कैरेक्टर आया? बिल्कुल भी नहीं, उसे सस्पेक्टिव फीलिंग उसके दिमाग में नहीं थी भाई। क्यूरियोसिटी होती है किसी को जानने की इच्छा दिखाना, जानने की इच्छा नहीं थी, ये तो उसकी कल्पनाओं का परिणाम था। तो ए आंसर अपने आप ठीक हो गया बाबू। और देखो इसका जो सेकंड पार्ट है वो अपने आप सेट हो जाएगा, <clears throat> ठीक है, क्लियर, ठीक है बेटा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल हमारे पेश हुए हैं। She said to him may God shower his choicest blessings on you. भगवान अपना अच्छे से अच्छा वर दान तुम्हें दे, ठीक है ना जी, हाँ है ना। अब बेटा एक बात हमेशा याद रखना, गॉड का जी हमेशा अपर केस में लिखा जाता है और गॉड के लिए हम अगर प्रोनाउन यूज करते हैं तो ही, हिज या हिम जब भी यूज करते हैं तो इनके अपर केस में ही प्रोनाउन का यूज करते हैं, ठीक है।
ऑप्टेटिव सेंटेंस है हमारी नजरों के सामने दोस्तों। ऑप्टेटिव सेंटेंस के अनुसार जरा इसको टिकटॉक कर दीजिए फटाफट से। <clears throat> ठीक है जी, सभी ऑप्शंस में शी वेस्ट लिखा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक बात हमें श्योर है कि इस मे को माइट में चेंज करेंगे तो मे वाले ऑप्शंस हमने नजरों से हटा दिए। गॉड माइट श्योर दोनों ऑप्शंस में चल रहा है। हिज चॉइसेस ब्लेसिंग्स ऑन, बेटा इस यू को तो लिसनर के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे हम, तो क्या आंसर सही होगा? ठीक है भाई, हाँ है ना, ओके। चलिए दोस्तों अगले सवाल की तरफ लिए चलते हैं आप लोगों को। सेवनटीन क्वेश्चन हियर। देखो भाई ये नया क्वेश्चन है जो आपके लेटेस्ट पैटर्न पर पूछा जा रहा है और आपके एग्जाम में ये सवाल हंड्रेड परसेंट देखने को मिल सकता है। ये क्या लिखा बेटे, पढ़ के देखो। होमोफोन, होमो का मतलब हो गया सेम या फिर सिमिलर, फोन का मतलब हो गया साउंड, यानी ऐसा शब्द आपको ढूंढना है जिनकी स्पेलिंग अलग है। मैंने क्या कहा, जिनकी स्पेलिंग अलग है, जिनका मीनिंग अलग है, ठीक है ना, जिनका मीनिंग अलग है, स्पेलिंग अलग है, सिर्फ इनकी साउंड क्या है, सेम है। ठीक है, ढूंढना शुरू करते हैं, टूट पड़ो। जब आप इससे बोलते हैं तो कैसे बोलेंगे, हेयर, क्या बोलेंगे, हेयर, फिर से बोले हेयर, ठीक है ना। इसकी साउंड में एक ही साउंड आ रही है, हेयर, गलत हो गया, हेयर, इन दोनों की साउंड एक जैसी है, ठीक है। हायर, इसके अंदर साउंड आ रही है किस चीज की, हायर, ठीक है। तो इसका एग्जैक्ट सिमिलर साउंडिंग वर्ड कौन सा हो गया बच्चे, C for China, here, here. अब आप अगर किसी इंसान को सेंटेंस बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे, हे यू कम हियर। ये नहीं बोलना आपको कम हियर, ओ तेरी कम हियर, हाँ नहीं तो ऐसे नहीं बोलना, कम हियर नहीं, कम हियर, हियर, ओके ठीक है, कम हियर। अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, इसमें एरर आपको ढूंढना है। The Great Wall of China is one structure build by man visible from the moon. सवाल खूबसूरत है दोस्तों, टिकटॉक करते चलिएगा, देखते हैं भाई। जो बच्चे मुझे YouTube पर देख रहे हैं प्लीज, अ, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, दुनिया में फैला दीजिए। चलिए भाई, एक बात हमें समझने की कोशिश करनी है। मैं अगर आपके सामने कहता हूं <clears throat> गिव मी वन बुक, और फिर मैं आपके सामने एक सवाल लिख रहा हूं गिव मी अ बुक, बेटे दोनों सेंटेंसेस का मुझे मीनिंग का फर्क बता दें। सचिन, ये एक Practice Batch है बेटा, और इस Practice Batch को हमने, अ, सात तारीख से शुरू किया है, ठीक है, और ये करियर विल ऐप पर ही चलेगा, फाइन। और, अ, अभी आप पढ़ाई कर लो, बाकी बातें अगले साल करेंगे आपसे जब सिलेक्शन आप लेंगे चाय के साथ, ठीक है। तो बेटा अगर आप कह रहे हैं वन बुक, तो ये बताने की कोशिश कर रहा है संख्या को। क्या बताने की कोशिश कर रहा है? संख्या को, ठीक है ना, फाइन। और इस ए का मतलब होगा मीनिंग कौन सा बताया था? जनरल सेंस, और इसका मतलब होता है एनी, ठीक है ना, वन, कोई भी एक। आप किसी दुकान पर गए, आप किसी दुकान पर गए, आपने कहा गिव मी अ बुक। दुकानदार पूछेगा कौन सी बुक चाहिए, बुक तो कोई भी हो सकती है, है ना। आपने कहा मुझे द ENGLISH एक्यूमेन चाहिए, तो दुकानदार आपसे संख्या पूछेगा कितनी दूं भाई ENGLISH एक्यूमेन। आपने कहा एक काम करो दस दे दो। दुकानदार ने पूछा दस क्यों चाहिए? कहता ससुरा सारे रिश्तेदारों को पढ़ा देंगे अंग्रेजी GOPAL VERMA SIR की। <laughs> ठीक है, तो बेटे बात को खूबसूरत तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये एक स्ट्रक्चर है, <clears throat> ठीक है ना। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना संख्या में बहुत सारी नहीं है, है एक ही, वन हटाकर क्या कहेंगे, अ स्ट्रक्चर, ठीक है ना। और पैसे होने की वजह से बिल्ड नहीं, आप कहेंगे बिल्ड। तो भैया गड़बड़ कहां हो गई है? ठीक है बच्चे, क्लियर है? आ जाओ दोस्तों फटाफट से वीडियो को शेयर लाइक जरूर करते रहेंगे जो बच्चे मुझे YouTube पर देख रहे हैं। वी शुड नेवर प्रोक्रेस्टिनेट, बोलने की कोशिश करेंगे मेरे साथ मिलकर, ठीक है ना। प्रो का मतलब अभी अभी मैंने क्या बताया था आपको, फॉरवर्ड, यानी कि किसी चीज को आगे बढ़ाना, किसी चीज को आगे ले जाना। और क्रेस्टिनेट का मतलब क्या हो गया, यानी कि अपने हाथों से किसी चीज को आगे ढेल देना, धक्का देना, आगे बढ़ा देना, क्रेस्टिनेट कहलाता है। आगे प्रो हो गया, क्रेस्टिनेट हाथों से आगे बढ़ा देना, ठीक है ना। Fine, we should never procrastinate in order to see success. सफलता पाने के लिए हमें कभी भी आज के काम को कल पर नहीं टालना चाहिए। रिफ्यूज नहीं, एक्सेप्ट नहीं, स्पीड अप नहीं, पोस्टपोन। सिनोनिम पूछा है ना भाई, है ना। ये तो चुन्नू सा सवाल था हमारे बच्चों के लिए। क्वेश्चन ट्वेंटी पर आ जाओ फटाफट से, देखें क्या कहने वाला है। शाबाश शाबाश शाबाश, स्पीड से बताने की कोशिश करेंगे भाई। सवाल लिखा है I wish that I will have enough support. देखो बच्चों, एक प्यारी सी खूबसूरत सी बातचीत है, मेरे साथ साथ इसको लिखने की कोशिश करेंगे। पास्ट सब्जंक्टिव मूड, एक बार लिखकर दिखाएंगे, चलो बेटे फटाफट से, ठीक है। पास्ट सब्जंक्टिव मूड, ठीक है ना। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, आता है, आपके दिल में भी आता होगा। कभी-कभी हमारे दिल में ख्याल आता है, हम सोचते हैं, और जब हम सोचने की कोशिश करते हैं ऐसे मामले में हम या तो यूज करते हैं सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब या फिर यूज करते हैं वर, ठीक है ना। आपने कभी कहा है किसी के सामने I wish I were a king, ठीक है ना।
हाँ ना, है ना। अच्छा, पास्ट सब्जंक्टिव का कितना अच्छा एक उदाहरण है, वो गाना सुना आप लोगों ने, बन जा तू मेरी रानी तेन महल पवा दूंगा। सामने वाली मुंह पे मारेगी खींच के, कहेगी पहली बात तो भाई सुन, तू राजा नहीं है, ठीक है, कि तू मेरे को रानी बना रहा है। दूसरी बात, तू महल पवा दूंगा, तू बेटे कोई मिस्त्री भी नहीं है कि तू महल बनाएगा और मैं उसमें जाके रहूंगी, ठीक है बेटे, तो औकात में रह, गाना चेंज कर, ठीक है, फाइन। कैसी बेइज्जती है गानों में भी। <coughs> सेकंड फॉर्म नहीं है गुरुदेव, मतलब ही नहीं बनता। फ्यूचर से बताएं, फ्यूचर से बताएं, ना जी ना, ये सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है हैव की, तो यही टिकटॉक आंसर सेट हो गया भाई, ठीक है जी। <laughs> चलिए मेरे दोस्तों, तो इसके आगे जो हमारा क्लोज टेस्ट वाला क्वेश्चन है, हम उस क्वेश्चन को फिलहाल के लिए पोस्टपोन कर रहे हैं। हम इकट्ठे 10 सेट के क्लोज टेस्ट एक साथ आपके साथ मिलकर करेंगे। तो ये क्लोज टेस्ट के क्वेश्चंस हैं आपके सामने मेरे बच्चों, मैं थोड़ा स्क्रीन से बाहर हूं, इसको आपको पढ़ना है, ठीक है ना। हम इकट्ठे 1 से 10 तक के सेट के सभी क्लोज टेस्ट इकट्ठे एक दिन आपके साथ मिलकर डिस्कस करेंगे, ठीक है। So this is your cloze test question and these are the options ladies and gentlemen. फटाफट से इनको देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अब समय इतना इजाजत नहीं देता है, तो हम इसे पार्टीशन में रखेंगे, ठीक है ना, इसको एक सेपरेट डिस्कशन में आपके साथ लेकर चलेंगे मेरे बच्चों, फाइन। और आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है बच्चे, फाइन, इससे पूरी की पूरी क्लास को दोबारा से देख लीजिएगा, ठीक है, और अपने नोट्स जैसा आपको मन करे जो आपको लिखना है, this is the answer key to these questions, okay dear. तो अभी के लिए इतना ही, फिर मुलाकात करते हैं अगली क्लास में आप लोगों के साथ। थैंक यू सो मच, मस्त रहें, व्यस्त रहें और खूब सारी मेहनत करें, ठीक है। तो अब थोड़े से YouTube के शिकारियों के कमेंट्स पढ़ लेते हैं। कहना चाहते हैं सर आपकी ENGLISH एक्यूमेन सुपर है, yo my boy, thanks for this lovely comment, ठीक है। सर जी आज का मैच, मैं बेटे पढ़ा रहा हूँ तो मैं मैच वैच देखता नहीं हूँ, ठीक है, सैटरडे संडे अपना मैच होता है तब अपन खेलने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों, थैंक यू सो मच, बहुत सारी खुशियां आपके नाम, खूब सारी मेहनत करें और खूब अच्छे से मेहनत करें। Thank you so much, bye everyone, take care, love you all.